Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम देखने वाले हैं एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है difference between the metal and non metal basis on their chemical properties. वैसे तो स्टूडेंट्स हमने chemical properties दोनों की देखी है, metal की एंड non metal की, बट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस आते हैं। तो चलिए आज हम कवर करते हैं इनकी chemical properties के बेस पे metal and non metal के बीच में डिफरेंस। तो सबसे पहला डिफरेंस है जो metal के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो बेसिक होते हैं, बेस होते हैं नेचर में, ओके, इट मीन्स क्षार होते हैं हिंदी मीडियम। तो ओवरऑल metal के ऑक्साइड्स बेस होते हैं, ओके, लेकिन जो non metal के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो एसिडिक भी होते हैं एंड न्यूट्रल भी होते हैं, दोनों टाइप के नेचर के मिलते हैं। The second difference is active metals react with dilute acids to liberate hydrogen gas. It means जो एक्टिव metals होती है जो बहुत जल्दी रिएक्शन कर जाती है, और जब ये ऐसी metals रिएक्शन करती हैं डाइल्यूट एसिड के साथ तो उस समय हाइड्रोजन गैस निकलती है, ओके। पर non metals जो है वो एसिड के साथ रिएक्ट करती ही नहीं है, okay. This was the second difference. Third, metals form ionic compound. जो metals होते हैं वो आयनिक कंपाउंड, ओके, बनाते हैं, एंड non metals जो हैं वो आयनिक कंपाउंड भी बनाते हैं, साथ में कोवेलेंट कंपाउंड भी बनाते हैं, दोनों टाइप के कंपाउंड बना सकते हैं, ओके। आयनिक कंपाउंड क्या होता है? जो आयन से बनते हैं। कोवेलेंट यानी कि जहाँ पे बॉन्ड बनता है, okay. Next difference, metals tend to lose electrons to form cation. Metal की एक टेंडेंसी होती है कि वो इलेक्ट्रॉन लूज यानी कि दान में दे देते हैं, ओके, इसलिए उन पे प्लस आयन आता है, जो देता है इलेक्ट्रॉन्स वो पॉजिटिव आयन आता है, राइट। तो उसको हम बोलते हैं इंग्लिश में केटायंस। जो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, जहाँ प्लस आयन आ रहा है, उसको हम बोलते हैं केटायन। इसलिए ऐसा बोला गया कि जो metals हैं वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होती है क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देती है, लेकिन non metals जो हैं वो इलेक्ट्रॉन गेन करती है, ले लेती है किसी से, और उस पर माइनस निगेटिव चार्ज आ जाता है, जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में एनायंस। इसलिए non metal को इलेक्ट्रोनेगेटिव बोला गया है। And the last difference is metals react with water to form oxides and hydroxides. कि जो metals होती है वो रिएक्शन करती है वाटर के साथ और ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड बनाती है, ओके। तो कुछ metals जो हैं वो रिएक्शन करती है कोल्ड वाटर से, कुछ करती है हॉट वाटर से, कुछ करती है स्टीम यानी भाप के साथ में। लेकिन non metal के केस में ऐसा है कि वो रिएक्शन करते ही नहीं वाटर के साथ, ओके। तो ये थे कुछ एक्चुअली chemical properties के बेस पे difference between the metals and the non metals, okay students. I hope clear हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला है, नॉलेज मिला, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।